नमस्कार। bajirao प्रथम की आकस्मिक मृत्यु ने मराठा साम्राज्य के सामने फिर से एक बहुत बड़ी चुनौती खड़ी कर दी। कौन होगा कैपेबल peshwa, कौन आगे बढ़ाएगा मराठा साम्राज्य के स्वराज के सपने को, कौन सैनिकों के मन में एक जुनून पैदा करेगा, कौन मराठा साम्राज्य की सीमाओं को हिमालय तक पहुंचाएगा, कौन मुगलों को अपने घुटनों पर टिकाएगा, कौन निज़ाम की हरकतों को मुंह तोड़ जवाब देगा और कौन होगा वो व्यक्ति जो मराठा संघ को एक रखेगा। ये कई सारे प्रश्न उस समय पर मराठा राजनेताओं के मन में उठ रहे थे, मगर इन सब का जवाब एक ही था, वो थे नाना साहब peshwa बालाजी bajirao. नमस्कार दोस्तों, मैं संजय सर नॉलेज कैंपस के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप लोगों का बालाजी bajirao, peshwa बालाजी bajirao के इस इम्पोर्टेंट चैप्टर में स्वागत करता हूं। जब हम मराठा साम्राज्य को पढ़ते हैं तो वैसे तो हमारी किताबों में और हमारे सिलेबस में, खासतौर पे गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के सिलेबस में बालाजी bajirao के बारे में ज़्यादा कुछ खास दिया नहीं होता। दो तीन चीज़ें दे दी जाती हैं कि उनके समय एक संधि हो गई, संगोला की संधि हो गई, पानीपत का युद्ध हो गया, that is sufficient for the government examination. But but इससे ज़्यादा चीज़ें उनके बारे में हमको पढ़नी है। बालाजी bajirao एक ऐसे peshwa थे जिनके बारे में ये कहा जाता है कि खासतौर पे शिवाजी के बाद सबसे ताकतवर peshwa वही माने गए। bajirao प्रथम तो महान थे, मगर हिंदू स्वराज के सपने का जो राज्य शिवाजी महाराज ने देखा था वो बहुत हद तक बालाजी bajirao के समय ही फुलफिल हुआ। इनके समय ही मराठा साम्राज्य के अधीन मुगल्स आए, इनके समय ही मराठों का साम्राज्य जो है अटक से कटक तक फैला। इनके समय ही बंगाल, कर्नाटक, अवध और सूरजमल जाट का भरतपुर राज्य तक मराठों के नियंत्रण में थे। इनके समय ही मराठा रियासतें बहुत ताकतवर हो गई और इनके समय ही पुणे पुणे एक बहुत आधुनिक शहर में परिवर्तित हो गया। चलिए स्टार्ट करते हैं इस नई कहानी को। दरअसल बालाजी bajirao, जिनका एक नाम है नाना साहब, ठीक, इन्होंने सबसे पहला जब ये मतलब जब शासक बने, है ना, जिस समय पर ये शासक बने उस समय पर उस उस समय पर आ, इनका सामने बड़ी चुनौतियां थी। जैसे मैंने बताया कि वैसे तो ये अपने पिता की तरह जन्म से बहादुर थे, उनके नक्शे कदम पर चलना चाहते थे। हालांकि मस्तानी को लेकर के इनके पिता के साथ इनके संबंध अच्छे नहीं रहे, विवाद भी हुए, परंतु उनकी मृत्यु के बाद इन्होंने मराठा साम्राज्य को बहुत अच्छे से संभाला। 19 साल की उम्र में ही बालाजी बाजीराव जो है पेशवा बन जाते हैं और इस जिम्मेदारी को उन्होंने बहुत बखूबी निभाया और मराठा साम्राज्य जो है वो अगले 20 सालों तक इनके नियंत्रण में बहुत तेज़ी से राजनीतिक दृष्टि से तरक्की करता गया और इन्हीं के समय पर पूरा मराठा छत्रपति की शक्तियां मराठा पेशवा के पास में स्थानांतरित ट्रांसफ़र हो जाती हैं। सबसे बड़ी इनकी चुनौती शुरुआत में रही 1741, जैसे पेशवा बने उसके कुछ समय बाद। दरअसल पूना का पूरा प्रशासनिक व्यवस्था चिमनाजी अप्पा देखते थे, जो कि इनके चाचा थे, सदाशिव राव भाऊ के पिता। मगर 1741 में चिमनाजी अप्पा का देहांत हो गया और उत्तरी क्षेत्र से लौट करके, सतारा से उधर से लौट करके ये पुणे में ही कई साल बस गए। पुणे में या हम कहें दक्कन में 1740 से 45 का दौर शांति का दौर था। इस दौर में इन्होंने पुणे राज्य की अर्थव्यवस्था को, पुणे शहर के विकास के लिए बहुत सारे काम किए, सड़कें बनवाई, पानी के लिए हौज बनवाए, कई सारे पुल बनवाए और पुणे को आर्थिक तौर पे मजबूत शहर के तौर पे परिवर्तित किया। मंदिर बनवाए इन्होंने वहाँ पर कई सारे, और कई सारे एक ऐसे काम किए जिससे पुणे की जो व्यवस्था है, जो अर्थव्यवस्था है, वो बड़ी मजबूत हुई। बालाजी बाजीराव जब पेशवा बने तो उनके सामने एक सबसे बड़ी जो चुनौती रही वो चुनौती प्रारंभ से ही थी। और चुनौती का अच्छा उस समय पर ना 1739 नादिर शाह अब्दाली का आक्रमण हो चुका था, मुगल अब्दाली के रहमो करम पर थे, मुगलों के नियंत्रण से बहुत बड़ा राज्य निकल चुका था, मुगल बहुत बुरी तरह से करनाल के युद्ध में पराजित हुए थे। बालाजी बाजीराव को ये मौका मिला मुगलों को अपने नियंत्रण में करने का, और इसके लिए सबसे पहले जरूरी था एक बंगाल का अभियान। तो बालाजी बाजीराव ने खास तौर पे अपने मराठा राज्य के विस्तार का एक विजन बनाया, एक योजना बनाई, और इन्होंने नागपुर और बरार के जो राजा थे रघुजी भोसले, उनको बंगाल अभियान के लिए भेजा। अभी जो मराठा रियासतें थी उन पर मैं आगे आप लोगों के लिए क्लासेस रखूंगा। तो रघुजी भोसले को बंगाल भेजा। हालांकि रघुजी भोसले का संबंध बालाजी बाजीराव से बहुत अच्छे नहीं थे, पर क्योंकि मराठे संघ में थे और मराठा संघ में होने का मतलब साफ है कि भाई आपको मराठों के लिए काम करना पड़ेगा।
तो इन्होंने बंगाल अभियान को किया। इसके बाद में इन्होंने कर्नाटक पर भी हमला किया और वहाँ के क्षेत्र को भी अपने अधीन किया। 1743 से 1749 के बीच में बंगाल को इन्होंने अपने कंट्रोल में कर लिया और वहाँ का जो नवाब था अलीवर्दी खान, अलीवर्दी खान ने थोड़ा बहुत इनको कई समय तक रोक कर रखा, लेकिन लेकिन ये हुआ कि अलीवर्दी खान ने बाद में एक तरह से इनके सामने सरेंडर कर दिया और बहुत पैसा, बहुत धन दौलत ये बंगाल से लेकर के आए अलीवर्दी खान। ठीक है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे अभी जब बंगाल अभियान पढ़ेंगे तब, बंगाल पढ़ेंगे तब। तो वहां से इन्होंने उन पर प्रभुत्व स्थापित कर लिया। अब क्या हुआ कि जो एक टॉपिक है ना आपके सामने, संगोला की संधि, ये संगोला की संधि है क्या, इस पे मैं थोड़ा सा आप लोगों का ध्यान ले जाऊंगा। दरअसल कहानी क्या है कि जो हमारे बालाजी बाजीराव पेशवा थे, शुरुआत में जब वो पेशवा बने तब उस समय पर राज था किसका, साहू जी का। ठीक, साहू जी महाराज छत्रपति थे, मगर साहू जी महाराज का देहांत हो गया, ठीक है, 49 में। अब जब देहांत हुआ तो ताराबाई में, ताराबाई ने, अब आपको ताराबाई का नाम याद है ना, नहीं याद है तो पिछली दो क्लासेस में जाकर देख लो। तो ताराबाई ने क्या किया कि राजा राम द्वितीय को क्या किया, पेशवा छत्रपति बना दिया। ठीक है, 1749 में साहू जी की मृत्यु के बाद। अब जो है, अब आप पिछली क्लास में जाकर बताओ राजा राम द्वितीय किसके बेटे हैं, आप पिछली क्लास देखे होंगे तो आपको पता होगा। अब ताराबाई ये चाहती थी कि जो बालाजी बाजीराव है ना वो पेशवा पद से हट जाए। ठीक है, आ, बालाजी बाजीराव दरअसल पावरफुल व्यक्ति थे, तो राजा राम से उन्होंने बात किया, छत्रपति बनाने की बात किया, देखो आप ना यार ये पेशवा को हटा दो। बालाजी बाजीराव को हटाने के लिए राजा राम ने मना कर दिया। राजा राम ने बोला कि यार ये मैं नहीं कर सकता, तो राजा राम द्वितीय को ताराबाई ने सतारा की जेल में कैद कर दिया। अब बालाजी बाजीराव ने ताराबाई के खिलाफ थोड़ा कैंपेनिंग किया, थोड़ा युद्ध अभियान किया। तो ताराबाई ने क्या किया, गुजरात के एक बहुत फेमस परिवार था जिसका नाम था दाभेजी, दाभेजी, उनसे मदद मांगी और वो गुजरात का बहुत ताकतवर परिवार माना जाता था। बाजीराव ने ताराबाई की वो मदद कर ही नहीं पाए, बालाजी बाजीराव ने उनको अपने कंट्रोल में कर लिया। और दमाजी जो दाभेजी परिवार था, गायकवाड़ परिवार था, उसकी उसको अपने नियंत्रण में कर लिया। नवंबर, फिर बाद में क्या हुआ कि ताराबाई ने हार मान करके इसके सामने समर्पण कर दिया।
नवंबर 1750 में एक संधि होती है बच्चा, जिसको हम बोलते हैं संगोला की संधि। और यह संधि बहुत महत्वपूर्ण है। इस संधि में क्या हुआ, संगोला की संधि में, कि मराठा छत्रपति की सारी ताकत मराठा पेशवा के पास आ गई और जो मराठा पेशवा था वो अब कर्ता धर्ता बन गया पूरे मराठा साम्राज्य का। और यहीं से मराठा पेशवा की जो जो भूमिका है वो अब सिर्फ और सिर्फ एक छत एक छत्रपति के अधीन सेनानायक की नहीं रही, बल्कि वो सबसे ताकतवर पद पर बन गया। ठीक, तो ये पहला एक अभियान, मतलब पहली एक जीत मानी जाती है हमारे किनकी, पेशवा आ, हमारे बालाजी बाजीराव की। इसके बाद बालाजी बाजीराव यहीं पर नहीं रुके, उन्हें पता था कि यार हमें ना और भी कैंपेनिंग करनी पड़ेगी। तो एक कैंपेन में एक एक चीज़ बताता हूँ, वो है जयपुर। जयपुर राजघराने को लेकर के इनकी क्या योजना थी। दरअसल जयपुर में मिर्जा राजा जयसिंह की मृत्यु होती है 1752 में। तो उनके एक पुत्र होते हैं, एक का नाम ईश्वरी सिंह था, दूसरे का नाम था माधव सिंह। अब 1752 में जयसिंह की मृत्यु के बाद दोनों भाइयों में मतभेद हुए। ईश्वरी सिंह का <clears throat> सपोर्ट किया बालाजी बाजीराव ने और माधव सिंह का सपोर्ट किया मुगल ने। मराठे बहुत मजबूत स्थिति में थे तो मुगल्स को बैकअप करना पड़ा और ईश्वरी सिंह जो है वहाँ के शासक बन गए। ईश्वरी सिंह जब शासक बन गए तो जो है आ, अच्छा जो माधव सिंह था ना उसको होलकर का भी समर्थन था। मतलब ईश्वरी सिंह को फिर जब पेशवा ने सपोर्ट कर दिया, फिर सिंधिया ने सपोर्ट कर दिया, तो ईश्वर जी जो ईश्वरी सिंह था जयपाजी सिंधिया ने उसका समर्थन किया और वो जो है क्या हुआ, <clears throat> जयपुर की राजगद्दी उसके हाथ में आ गई। मगर एक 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 यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखना। हुआ ये कि ईश्वरी सिंह से उन्होंने बहुत पैसा मांगा। देखो मराठों की हार का बड़ा कारण मैं बताऊंगा आपको पानीपत के युद्ध में, वो ना भारी भरकम रकम की डिमांड करते थे। तो यहाँ पर ईश्वरी सिंह से इन इन्होंने पेशवा ने बहुत भारी रकम रकम की डिमांड की कि भाई पैसा दो हमको। ईश्वरी सिंह जानता था कि इतना पैसा वो नहीं दे सकता, तो उसने मना कर दिया। ठीक है, और मराठों मराठों के आ, ईश्वरी सिंह को मराठों ने परेशान किया, तो ईश्वरी सिंह ने सुसाइड कर ली। ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि जयपुर राजघराने का वो राजा जिसने सुसाइड किया, ईश्वरी सिंह। इसके बाद में माधव सिंह शासक बना और माधव सिंह ने मराठा सरदार को उसको भी वो परेशान करते रहे और बाद में मराठाओं और उनके मतभेद होते रहे। ठीक है, बालाजी बाजीराव ने यहाँ भी अपना सक्रिय भूमिका निभाई। इसके बाद में बालाजी बाजीराव ने एक कैंपेनिंग किया, वो है सूरजमल जाट के खिलाफ। किसके खिलाफ? भरतपुर स्टेट। भरतपुर स्टेट अभी हम पढ़ने वाले हैं बाद में भरतपुर राज्य। और भरतपुर राज्य के एक शासक थे जिनका नाम था सूरजमल जाट। क्या नाम था बच्चा पार्टी? सूरजमल जाट। इनको लेकर के भी बालाजी बाजीराव ने कैंपेनिंग की। भरतपुर राज्य जो था बहुत ताकतवर था। 1754 ने फोर में मराठों ने बालाजी बाजीराव जो थे सूरजमल जाट के कई सारे क्षेत्रों पर उन्होंने मराठाओं के सेना के द्वारा आक्रमण करवाए। सूरजमल जाट ने कहा कि देखिए भैया, आप हमसे कोई झगड़ा मत करिए, आप डिमांड करिए। तो इन्होंने कहा आप अपनी तरफ से पेशकश करें। उन्होंने 40 लाख रुपए की पेशकश की, 40 लाख रुपए ले लो और हम हमारा पीछा छोड़ो। उन्होंने बोला नहीं, 40 लाख से ज़्यादा मैं दे ही नहीं सकता। मतलब मराठों ने रिजेक्ट कर दिया कि हमको 40 लाख नहीं चाहिए, हमको ज़्यादा चाहिए। और सूरजमल जाट ने कहा, वो भी बहुत, सूरजमल जाट बहुत महान शासक है जाट कम्युनिटी का, भरतपुर स्टेट का, हम पढ़ेंगे भरतपुर राज्य के बारे में। तो उसने कहा कि यार हम नहीं दे सकते साहब। तो इन्होंने क्या किया, मराठों ने कैंपेनिंग कर दी सूरजमल जाट के खिलाफ। और वो मैंने बताया था आपको होलकर स्टेट में इस कैंपेनिंग का के दौरान ही हमारे मल्हारा होलकर के पुत्र का देहांत हो जाता है। तो तीन महीने तक भरतपुर राज्य को घेरा बनाए रखा गया। तीन महीने तक भरतपुर राज्य को घेरा डाले रखा गया। सूरजमल जाट ने बाद में हार मान ली और 90 लाख रुपए, 40 पहले बोल रहे थे, अब उन्होंने 50 बढ़ा दिए, 90 लाख रुपए मराठों को देना स्वीकार किया और मराठों ने भरतपुर छोड़ दिया। लेकिन इस समय तक ये हुआ कि पूरे मराठा साम्राज्य की ताकत फैल चुकी थी। अच्छा, इसके पीछे क्या है, जो भरतपुर इस पर स्टेट पर चढ़ाई हुई थी उसका एक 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 संधि समझौता क्यों हुआ ये भी समझो कि दरअसल क्या था, मल्हारा होलकर के पुत्र की हत्या हो गई थी सूरजमल जाट के द्वारा, मतलब उनकी सेना के द्वारा। तो हमारे जो मल्हारा होलकर थे ना, वो बहुत गुस्से में आ गए और उन्होंने कसम खा ली थी कि सूरजमल जाट का की हत्या करूंगा। तो सूरजमल जाट उससे भी दबाव में था और उसने फिर संधि समझौता करके 90 लाख रुपए peshwa को देना स्वीकार कर लिया। तो वो कैंपेनिंग वहां खत्म हुआ। ये ये बालाजी विश्वनाथ की कहानी है, बालाजी बाजीराव की कहानी। अब बालाजी बाजीराव इसके बाद क्या करते हैं, एक युद्ध को लड़ते हैं। उस युद्ध का नाम है उदगिरी का युद्ध, है ना। कौन सा युद्ध है बच्चा? उदगिरी का युद्ध। और उदगिरी का युद्ध भी बड़ा पॉपुलर रहा है आ, हमारे मराठा आ, peshwa के लिए, उदगिरी का युद्ध, ठीक है। अच्छा, एक चीज और ध्यान रखना कि इनके समय पर, बालाजी बाजीराव के समय पर, है ना, झांसी जो है वो मराठों का उपनिवेश बना था। झांसी मैंने बताया था बाजीराव को गिफ्ट में मिला था छत्रसाल की तरफ से, तो वो इनका कॉलोनी उस समय पर बन गया था। 1751 में उड़ीसा पर अधिकार किया, बंगाल बिहार से इन्होंने चौथ प्राप्त कर लिया, है ना। 1752 में निजाम और मराठों के बीच में एक संधि हुई जिसको हम भलकी की संधि कहते हैं। क्या की संधि? भलकी की संधि। और बराड़ का आधा क्षेत्र भी मराठों को उस समय प्राप्त हुआ।
अब इसके बाद में एक युद्ध जो मुझे आ, आ, अच्छा एक युद्ध है सिंध खेड़ा का युद्ध। सिंध खेड़ा का युद्ध क्या है, मराठों और निज़ाम के बीच में हुआ था, जिससे मराठों ने निज़ाम के बहुत बड़े एरिया को क्या कर लिया था, अपना कैप्चर करके उस पर अपना आधिपत्य जमा लिया था। ये था सिंध खेड़ा का युद्ध। इसके बाद में क्या हुआ कि एक युद्ध है उदगीर का युद्ध, ये भी बहुत प्रोमिनेंट युद्ध है उदगीर का युद्ध, है ना, सत्रह सौ साठ का ये युद्ध है। दरअसल क्या है, 1758 में सदाशिव राव को, सदाशिव राव कौन है बताओ जल्दी से, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। 1758 में बालाजी bajirao ने सदाशिव राव भाव को दक्षिण क्षेत्र में भेजा कि भाई चलिए जाइए आप उन क्षेत्रों पर अपना आधिपत्य जमाना शुरू करिए। तो सबसे पहले तो 1760 में उन्होंने हैदराबाद आ, के निज़ाम और इनके बीच में एक संधि होती है। bajirao चचेरे भाई ने निज़ाम की सेना से एक अच्छा भयंकर युद्ध किया। दरअसल क्या है, ये 1760 में, माफ़ कीजिएगा मैं संधि बोल गया, हैदराबाद में के पास में मराठों और हैदराबाद की राजधानी थी और हैदराबाद एक बहुत बड़ा राज्य था, तो हैदराबाद और मराठों के बीच में 1760 में एक बहुत भयंकर युद्ध होता है। बालाजी bajirao के आदेश पर सदाशिव राव भाव और निज़ाम के बीच में युद्ध हुआ, जिसे हम इतिहास में उदगिरी का युद्ध कहते हैं। और उदगिरी का युद्ध इसलिए भी बड़ा ताकतवर प्रमुख युद्ध बना कि सदाशिव राव भाव इस युद्ध में जीते, उससे उनका कद बहुत बढ़ गया मराठा साम्राज्य में। इन्होंने निज़ाम को हरा करके अहमदनगर, दौलताबाद, बुरहानपुर और बीजापुर वाले क्षेत्र पूरे मराठा साम्राज्य में मिला लिए थे। ठीक है, अब उदगिरी का जब युद्ध हुआ ना, तो उसके बाद में जब वापस सदाशिव राव भाव पहुंचे पुणे, तो एक बहुत बड़ा उत्सव मनाया गया और उनको दरअसल peshwa बालाजी bajirao ने उनको एक आ, सेना का पद दे दिया, बड़ा पद उनको दिया, सेनापति बनाया। और इसी वजह से 1761 में जब हमारे यहाँ बालाजी bajirao के सामने अहमद शाह अब्दाली की चुनौती आई, तो उन्होंने सदाशिव राव भाव को ही भेजा अब्दाली के खिलाफ। 1761 की पानीपत का युद्ध में सदाशिव राव भाव का जाना, उनको सेनापति बनाना कई सारे दूसरे सरदारों को बड़ा चुभा, खासतौर पे रघुनाथ राव, महादजी सिंधिया, ऐसे कई बड़े सरदार थे जो इस बात से नाखुश थे उनको इतना प्रमोशन देना। बहरहाल 1757 से 58 तक मराठा साम्राज्य पाकिस्तान तक पहुंच चुका था, मतलब आज के पाकिस्तान तक, पंजाब तक फैला हुआ था। दिल्ली में इमादुल मुल्क के साथ मिलकर दिल्ली पर अपना आधिपत्य जमाया। 1758 में पेशावर पर कब्जा किया और इसके बाद में अब जो अंतिम एक बड़ी घटना है बालाजी बाजीराव के समय पर, नाना साहब के समय की, वो है बैटल ऑफ पानीपत। पानीपत का तीसरा युद्ध जो 14 जनवरी सत्रह सौ इकसठ सेवनटीन सिक्सटी वन को हुआ था, पानीपत का तीसरा युद्ध। अब इस युद्ध की क्या कहानी है, अब हम लोग अलग से इस चीज़ को पढ़ते हैं। मगर अहमद शाह अब्दाली और मराठा सेना आमने सामने थी इस युद्ध में। हरियाणा का पानीपत का मैदान आज भी इस युद्ध की गवाही देता है। अब्दाली और मराठा सेना के बीच में युद्ध हुआ। आपने एक मूवी देखी होगी पानीपत, जो अभी हाल ही में आई थी, जिसमें शायद रणबीर कपूर ने शायद भूमिका निभाई थी। और इसमें बालाजी बाजीराव के सेनापति सदाशिव राव भाऊ और उनके एक पुत्र विश्वास राव, वो मराठा सेना का नेतृत्व कर रहे थे। मराठों ने दिल्ली पर अपना अधिकार कर लिया था इसी के दौरान, और बड़ी, बहुत बड़ी सेना होने की वजह से रसद सामग्री के लिए उनके पास बड़ी समस्या आ रही थी। पूरी सेना अपने सेनापति सदाशिव राव भाऊ के नेतृत्व में आगे बढ़ रही थी और पानीपत के मैदान में इनका युद्ध हुआ। इस युद्ध में मराठा सेना हार गए और मैंने बताया कि लगभग अट्ठाईस हजार मराठा सैनिक इस युद्ध में मारे गए थे। विश्वास राव और सिंधे की सेना, सदाशिव राव भाऊ, कई सारे लोग। मल्हार राव होलकर इस युद्ध में मराठा महिलाओं को लेकर के जो सुरक्षित उनको वापस मराठा सीमा तक पहुंचाने की जिम्मेदारी उनकी थी, इसलिए उस युद्ध में से वो निकल कर आ गए थे। इस युद्ध ने पूरे मराठा साम्राज्य के हर परिवार से किसी न किसी व्यक्ति को इस युद्ध में अपनी जान खोना पड़ी। इस युद्ध के बाद में जो है एक सदमा लगा मराठा हमारे पेशवा बालाजी बाजीराव को। और पेशवा बालाजी बाजीराव जो कि एक तरह से युद्ध के बाद 23 जून 1761 को, ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून 1761 को उनकी भी, बालाजी बाजीराव की भी क्या हो गई, का उनकी भी मृत्यु हो गई, देहांत हो गया। तो बालाजी बाजीराव का जो, जो काल था वो कई उपलब्धियों का रहा। मराठा साम्राज्य के बहुत बड़े निर्माता के तौर पर उनको जाना जाता है और सबसे बड़ा साम्राज्य दरअसल उन्हीं के समय पर था। इसके बाद तो फिर मराठा साम्राज्य जो है टूटने लगा। इसके बाद मराठा साम्राज्य षड्यंत्रों का गढ़ बन गया। इनके भाई रघुनाथ अपने ही भतीजे की हत्या कर देते हैं, इनके पुत्र को मार देते हैं। वो घटना कैसे हुई, क्या हुई, उसकी कहानी अगली क्लास में। तो गाइस, जो बच्चा पीएससी यूपीएससी को लेकर संजीदगी के साथ हमारे साथ तैयारी करना चाहता है, हमारे ऑफलाइन सेंटर पर भी आप लोगों के लिए हम बैचेस स्टार्ट कर रहे हैं। प्रीलिम्स के लिए खासतौर पे नई बैचेस स्टार्ट कर रहे हैं और हमारे बहुत जल्दी वेबसाइट्स पर हम लोग आप लोगों को इनवाइट करेंगे। हमारी वेबसाइट पर आपको सारा स्टडी मटेरियल के साथ साथ वीडियो को क्लासेस, कोर्सेस, ऑनलाइन कोर्सेज भी मिलेंगे। जो बच्चा ऑनलाइन का तैयारी करना चाहता है आने वाली mppsc prelims examination के लिए, वो हमसे कांटेक्ट करें। हमारे टेलीग्राम चैनल को जुड़े, जिसकी लिंक कमेंट बॉक्स में दी हुई है। टेलीग्राम चैनल से जुड़ करके आपको डेली स्टडी मटेरियल मिलेगा, फ्री टेस्ट वहां पर आपको मिलेंगे और साथ ही साथ में हमसे सीधा डायरेक्टली कनेक्शन आप लोगों का स्टेब्लिश हो जाएगा। हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो करें। इन्फॉर्मेशन के लिए आगे जुड़े रहिए भैया, पढ़ते रहिए। पढ़ना बहुत ज़रूरी है, दिल लगाकर पढ़ते चलो। हवाएं कितनी भी आएँ, आंधियाँ कितनी भी चलें, हमें अपने जुनून की आग को बनाए रखना है। वो कहते हैं, विवेकानंद ने कहा था, विवेकानंद की एक बात आप जिंदगी में सीख लें। Vivekananda was said once a time, everything is easy if you are crazy and nothing is easy if you are lazy. तो क्रेजी बनिए भैया, लेजी मत बनिएगा। विवेकानंद की बात को सार्थक करिए, क्रेजी बन करके सब कुछ हासिल कर सकते हैं। Thank you so much.